दोस्तों, आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के विषय में चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि हम सभी लोग घर बनवाते हैं और आपको ये नहीं पता होता है कि अगर सपोज that एक हज़ार स्क्वायर फीट की आपकी छत है, मतलब कि अगर 20 बाई 50 का आपका प्लॉट है, 20 फीट चौड़ाई और 50 फीट लंबाई, तो आपका छत हज़ार स्क्वायर फीट लगभग बन जाता है। तो हज़ार स्क्वायर फीट में कितना मटेरियल लगेगा? मटेरियल की बात करें कि आपका कितना सरिया लगेगा, कितना बालू या जिसे मॉरम बोलते हैं वो कितना लगेगा, कितने सीमेंट के बैग लगेंगे, कितने सीमेंट की बोरियाँ लगेंगी और कितना गिट्टी जो पत्थर होता है वो कितना लगने वाला है। तो उसका एक कैलकुलेशन आज हम आपको सिखाने वाले हैं। आप घर बैठे, आपको कहीं भी किसी मिस्त्री से पूछने की आवश्यकता नहीं है, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि एक हज़ार स्क्वायर फीट छत में कितना मटेरियल लगने वाला है। अगर आपका हज़ार स्क्वायर फीट छत नहीं है, 1500 स्क्वायर फीट है, 500 स्क्वायर फीट, 800 स्क्वायर फीट है, तो उसका भी रेशियो हम आपको बता देंगे कि कैसे अगर आप हज़ार स्क्वायर फीट का निकाल लेंगे तो आसानी से किसी भी स्क्वायर फीट का आप आसानी से मटेरियल कैलकुलेट कर पाएँगे जो छत बनाने का होगा। तो पूरा डिटेल के साथ आज हम वीडियो बनाने वाले हैं, तो बने रहे इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन छागला और आप देख रहे हैं अपना चैनल Small House Plan. दोस्तों, Small House Plan एक ऐसा चैनल है जहां पर आपको सारी डिटेल पल भर की न्यूज मिलती रहती, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें। तो यहाँ पर मैंने बहुत ही प्रॉपर तरीके से आर्टिकल लिखा है दोस्तों अपनी वेबसाइट पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पर आते ही आपको देखो यहाँ सबको दिखाया गया है कि हजार स्क्वायर फीट में कितना वगैरह लगेगा। तो मैंने सबसे पहले एक ओवरव्यू दे दिया है, हजार स्क्वायर फीट ढलाई में कितना मटेरियल लगेगा। तो मैंने एक टेबल बनाकर आपको समझा दिया है। अब इसका कैलकुलेशन भी हम आपको बताएंगे। अभी आप एक टेबल देख लीजिए, हजार स्क्वायर फीट छत में कितना सीमेंट कितना लगेगा वो बताया गया है दोस्तों। 70 से 75 बैग या बोरी जिसे बोलते हैं कुछ लोग, तो 70 से 75 बैग आपका सीमेंट लगने वाला होता है। बालू कितना लगेगा, एक सौ उन्नीस दशमलव तीन चार क्यूबिक फीट में दोस्तों यहाँ पर डिटेल दी गई है, इसको आप फीट में निकाल सकते हैं। इसके बाद अगर छत की गिट्टी की बात करें तो वो भी क्यूबिक फीट में दिया है, आपको दो सौ उनतालीस क्यूबिक फीट गिट्टी लगने वाली है। सरिया जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, लोगों को नहीं पता होता कितना सरिया लगने वाला है हजार स्क्वायर फीट में, तो साढ़े आठ क्विंटल से लेकर साढ़े नौ क्विंटल आप देख सकते हैं। क्विंटल मतलब केजी, यहाँ पर 850 केजी लिखा है, मतलब कि 8.5 क्विंटल से लेकर 9.5 क्विंटल तक आपका सरिया लगने वाला है, मतलब केजी 950 केजी तक। तो अगर हम बात करें मोटा मोटी आपको हजार स्क्वायर फीट का छत का अगर कैलकुलेशन निकालना है तो लगभग साढ़े आठ से साढ़े नौ क्विंटल सरिया आपका लगने वाला है, जो स्टील होता है वो। इसके बाद 70 से 75 बैग सीमेंट का लगने वाला है, जो आपका सीमेंट होता है। इसके बाद जो आपका गिट्टी होता है वो लगभग दो सौ उनतालीस क्यूबिक फीट और मोरम आपका एक सौ उन्नीस दशमलव।
तीन चार क्यूबिक फीट अप्रॉक्स में ये डिटेल यहाँ पर मैंने दी है, जो एक हज़ार स्क्वायर फीट छत की ढलाई में लगने वाला है। अब इन सभी के हमने कैलकुलेशन भी आपको नीचे समझाए हैं, कैसे आप कैलकुलेट कर पाएँगे। तो सबसे पहले यहाँ पर अलग अलग देखिए एक हज़ार स्क्वायर फीट छत में कितना सीमेंट लगेगा, इसका कैलकुलेशन मैंने समझाया है, यहाँ देख सकते हैं। सबसे पहले आपको एरिया फाइंड आउट करना होगा, ये टोटल एरिया मैंने फाइंड आउट कर लिया है। एरिया फाइंड आउट करने के बाद अनुपात आपको निकालना होगा, कितने रेशियो में आप सीमेंट मोरम गिट्टी को मिक्स करेंगे वो अनुपात निकाल लिया है। और इसके बाद मैंने टोटल नंबर ऑफ़ बैग्स निकाले हैं, ये देखिएगा सत्तर से पचहत्तर बैग आपके यहाँ लगने वाले हैं। मैं हज़ार स्क्वायर फुट छत में कितना बालू लगेगा ये भी मैंने यहाँ पर समझाया है। तो यहाँ भी पहले आपको एरिया निकालना होगा और कितने अनुपात में आप बालू मिलाएँगे गिट्टी सीमेंट मोरम को। उसके पश्चात फाइनल जो रिज़ल्ट निकल कर आया एक सौ उन्नीस सौ तीन चार क्यूबिक फीट। पूरा कैलकुलेशन आप देख सकते हैं, अगर आप खुद भी कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो आसा, आसानी से कर सकते हैं। मैं हज़ार स्क्वायर फुट छत में कितना गिट्टी लगेगा तो उसका भी अनुपात यहाँ पर निकाला है, कंक्रीट का सामग्री अनुपात जो होगा वो, और इसके बाद टोटल आपका कितना लगेगा वो आपका फाइनल रेशियो यहाँ है। वही बात करें अगर यहाँ पर कितना सरिया लगेगा तो उसका भी डिटेल मैंने यहाँ पर दिया है सारा। देखिए सब ए टू जेड जानकारी यहाँ पर आपको दे रखी गई है। अब सबसे पहले आपको अपना फाइंड आउट करना होगा एरिया कि आपका छत का एरिया कितना है, उसके आधार पर आप आसानी से पूरा छत का मटेरियल निकाल पाएँगे। तो अगर हमारी ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें। Thanks for watching.